Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि graphical method of solution of pair of linear equation in two variable, यानी कि यदि linear equation in two variable को ग्राफिकल मेथड से कैसे उसका सलूशन फाइंड करेंगे। तो मान लीजिए कि यहाँ पे एक इक्वेशन लिखे हुए हैं a one x plus b one y plus c one is equal to zero, यह एक लीनियर इक्वेशन है। इसी तरीके से एक दूसरा लीनियर इक्वेशन है a two x plus b two y plus c two is equal to zero. तो यह दो लीनियर इक्वेशन दिया हुआ है। अब हम लोग करेंगे क्या, इन दोनों लीनियर इक्वेशन का ग्राफ ड्रॉ करेंगे। तो मान लीजिए हम इन दोनों लीनियर इक्वेशन का ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो मान लेते हैं कि यह एक्स, यह एक्स एक्सिस और यह वाई एक्सिस है। अब यह हम सपोज कर रहे हैं कि यह जो लीनियर इक्वेशन फर्स्ट है a one x plus b one y plus c one is equal to zero, इसका जो ग्राफ है हम मान ले रहे हैं कि इसका ग्राफ कुछ इस तरीके से मिल रहा है। यदि यह जो लीनियर इक्वेशन फर्स्ट है a one x plus b one y plus c one is equal to zero, suppose किए हैं कि यह इसका ग्राफ है, तो यह इसको हम रिप्रेजेंट कर दे रहे हैं a one x plus b one plus b one y plus c one is equal to zero. अब मान लीजिए कि यह जो दूसरा इक्वेशन है a two x plus b two y plus c two is equal to zero, इसको हम सपोज कर रहे हैं कि यह इसका ग्राफ कुछ इस तरीके से मिल रहा है। तो अब हम करेंगे क्या, इसका हम इक्वेशन लिख दे रहे हैं, क्या लिखे हैं a two x plus b two y plus c two is equal to zero. तो अब यह इसका a two x plus b two y plus c two is equal to zero इसका ग्राफ है। तो इन दोनों इक्वेशन का जो यह ग्राफ हम खींचे हैं एक दूसरे पर जा, एक दूसरे को जहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे, मान लीजिए एक एक पॉइंट है, इस पॉइंट को हम सपोज कर लें कि ये पॉइंट ए है, एक दूसरे को जहाँ पर इंटरसेक्ट करेंगे इस पॉइंट का हम कोऑर्डिनेट लिखेंगे। तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट कैसे लिखेंगे, इस पॉइंट से ऐसे एक्स एक्सिस पे परपेंडिकुलर लाइन ड्रा करेंगे और इस पॉइंट से वाई एक्सिस पे परपेंडिकुलर लाइन ड्रा करेंगे, तो यहाँ पे इस पॉइंट का कुछ ना कुछ कोऑर्डिनेट आएगा। तो मान लीजिए अगर इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट अगर सपोज कीजिए कि टू कामा थ्री आ गया, यानी कि हम माने हैं कि यदि इसका ये जो पॉइंट है अगर इसका ए का कोऑर्डिनेट टू कामा थ्री आ गया तो जो x is equal to two होगा और y is equal to three होगा, क्योंकि यह एक्स का वैल्यू होता है और वाई का वैल्यू यह होता है। तो इसी तरीके से यदि दो इक्वेशन दिया रहेगा, दो लीनियर इक्वेशन दिया रहेगा तो हमको उन दोनों लीनियर इक्वेशन से उस यक्स और वाई का वैल्यू फाइंड करना हो, होगा। अब चलिए एक हम एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल से समझते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल लिए हैं x plus y is equal to ten और दूसरा लीनियर ऑफ पेयर इक्वेशन है x minus y plus four is equal to zero. अब हम इन दोनों पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन से हमको यक्स और वाई का वैल्यू फाइंड करना होगा। तो यक्स और वाई का वैल्यू फाइंड करने के लिए करेंगे क्या, यहाँ पे x plus y is equal to ten है तो यहाँ से हम y is equal to लिख लेंगे टेन माइनस यक्स। अब हमको करना क्या होगा, ये y is equal to ten minus x है, इस इससे हम एक टेबल ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे x लिख देंगे, यहाँ पे y लिख देंगे। अब हम क्या करेंगे, x का वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट लेंगे। तो हम पहला वैल्यू ज़ीरो लिए हैं, जैसे यहाँ x के जगह पे ज़ीरो रखेंगे तो y is equal to ten मिलेगा। इसी तरीके से मान लीजिए x के जगह पे एट रख रहे हैं तो यहाँ x के जगह पे एट रखेंगे तो y is equal to two मिलेगा। इसी तरीके से x के जगह पे यदि थ्री रखेंगे तो y is equal to seven मिलेगा। तो अब हम लोग करेंगे क्या, ये जो पॉइंट x का ज़ीरो है y का टेन है, इससे हम लोग यहाँ पे पॉइंट लिख ले रहे हैं कि एक ए पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट x कामा ज़ीरो है। इसी तरीके से एक दूसरा पॉइंट लिख लिए हैं, इसका coordinate eight comma two suppose कर लिए हैं। एक तीसरा पॉइंट सी ले लिए हैं, इसका कोऑर्डिनेट सपोज किए हैं कि थ्री कामा सेवन है। अब मान लीजिए कि अब क्या करेंगे, यह जो दूसरा लीनियर इक्वेशन दिया हुआ है इसको यहाँ पे लिखेंगे x minus y plus four is equal to zero. यहाँ से भी हम y का वैल्यू निकालेंगे, तो y का वैल्यू निकालेंगे तो y is equal to हो जाएगा, या उधर ले जाएंगे तो y is equal to हो जाएगा x plus four. तो फिर से हम क्या करेंगे, इसमें एक टेबल बनाएंगे, तो यहाँ x लिख लेंगे, यहाँ y लिख लेंगे। अब हम x के जगह पे डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू अपने मन से रखते जाएंगे तो देखेंगे कि y का वैल्यू क्या मिल रहा है। तो हम फिर क्या किए हैं, x के जगह पे ज़ीरो रखे हैं। जैसे ही यहाँ पे x के जगह पे ज़ीरो रखेंगे तो y is equal to क्या मिलेगा, फोर मिलेगा। इसी तरीके से यदि x के जगह पे वन रखेंगे तो y is equal to five मिलेगा, और यदि x के जगह पे थ्री रखेंगे तो y is equal to seven मिलेगा। तो यहाँ से अब हम क्या कर रहे हैं, यह जो दोनों पॉइंट मिला है इससे एक डी पॉइंट सपोज कर ले रहे हैं कि एक डी बना देना कोऑर्डिनेट, और इससे क्या बनाएं, एक ई कोऑर्डिनेट और इससे एक एफ कोऑर्डिनेट बनाए हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, जैसे कि हमें हम लोगों को पहला जो लीनियर इक्वेशन था उससे तीन पॉइंट मिला है, ए इज इक्वल टू मतलब ए का कोऑर्डिनेट ज़ीरो टेन, बी का कोऑर्डिनेट एट टू, सी का कोऑर्डिनेट थ्री कामा सेवन। और इसी तरीके से जो दूसरा लीनियर इक्वेशन था वहाँ से तीन पॉइंट मिला है, डी मिला है, ई मिला है, एफ मिला है।
तो सबसे पहले हम पहला जो पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन, पहले वाले लीनियर इक्वेशन का जो पॉइंट है उसको इस ग्राफ पे रिप्रेजेंट करेंगे। तो मान लीजिए हम यहाँ ग्राफ बनाए हैं, एक्स एक्सिस हो गया, वाई एक्सिस हो गया, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ज़ीरो होता है। इस तरीके से यहाँ पे one two three four five six seven eight nine और वाई एक्सिस पे भी लिख लिए हैं। तो पहला क्या मिला है, पहला पॉइंट क्या है, जो पहला पॉइंट है वह जीरो कामा टेन है, यानी कि एक्स एक्सिस पे ज़ीरो और वाई एक्सिस पे क्या जाना है, टेन जाना है। तो एक्स एक्सिस पे तो ज़ीरो यह होगा और वाई एक्सिस पे टेन, यानी कि ए वाला पॉइंट यही हो जाएगा जीरो कामा टेन। अब इसी तरीके से बी क्या है, एट कामा टू है, तो बी जो पॉइंट है वह एट कामा टू, यानी कि एक्स एक्सिस पर एट, तो एक्स एक्सिस पर एट और वाई एक्सिस पर टू, तो जस्ट इसके सामने कुछ इस तरीके से ग्राफ यहाँ पे ऐसे ड्रा करेंगे। तो यह पॉइंट हो जाएगा बी, इसका हम पॉइंट लिख ले रहे हैं, कितना हो गया, एट कामा टू हो गया। अब इसी तरीके से सी क्या है, सी जब का जो कोऑर्डिनेट है वह थ्री कामा सेवन है, तो एक्स एक्सिस पे थ्री और वाई एक्सिस पे सेवन, यानी कि कुछ ऐसे जाएंगे और यह पॉइंट कहाँ मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा। अब देखिए जब यह हमको यह पॉइंट सी है, इसका कोऑर्डिनेट हो गया थ्री कामा सेवन। जब हमको यह पॉइंट सी या हम तीनों पॉइंट को दिखा चुके हैं, तो अब हम करेंगे क्या, इन तीनों पॉइंट को एक दूसरे से मिलाएंगे। तो जब ऐसे हम मिलाएंगे तो ये पॉइंट देखिए एक दूसरे से ऐसे एक स्ट्रेट लाइन की तरह ऐसे मिलेगा। और जब हम स्केल से जब ड्रॉ करेंगे तो ये तीनों पॉइंट एक दूसरे से क्या करेंगे, ऐसे मिलेंगे। अब इसी तरीके से दूसरे लीनियर इक्वेशन का जो पॉइंट मिला है इसको ड्रॉ करेंगे। तो डी क्या मिला है, जीरो कामा फोर, यानी कि एक्स एक्सिस पे जीरो और वाई एक्सिस पे फोर, तो यह पॉइंट डी हो जाएगा। इसका कोऑर्डिनेट क्या है, जीरो कामा फोर लिख दे रहे हैं। इसी तरीके से ई क्या है, वन कामा फाइव, तो एक्स एक्सिस पर वन और वाई एक्सिस पर फाइव, तो जस्ट इसके सामने और इसके सामने, तो यहाँ ड्रॉ करेंगे। तो यह कौन सा पॉइंट होगा, यह ई पॉइंट होगा। इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, वन कामा फाइव होगा। अब इसी तरीके से एफ क्या है, थ्री कामा सेवन, तो एक्स एक्सिस पे थ्री जाना है और वाई एक्सिस पे क्या जाना है, सेवन। तो देखिए यही, यही पॉइंट एफ भी होगा, क्योंकि इसका भी कोऑर्डिनेट क्या है, थ्री कामा सेवन है। तो देखिए अब हमको तीन पॉइंट मिला है, डी, ई और एफ, तो इसको इस तरीके से ज्वाइन कर देंगे। देखिए ऐसे ज्वाइन करेंगे तो अब हम क्या देख रहे हैं कि ये दोनों लाइनें, यह वाला लाइन पहले वाले लीनियर इक्वेशन का है और यह लाइन दूसरे वाले लीनियर इक्वेशन का है, तो एक दूसरे को इंटरसेक्ट किए हैं किस पॉइंट पे, सी पर। सी और एफ तो दोनों में कॉमन है क्योंकि यहीं पे इंटरसेक्ट किए हैं। तो इसका अगर हमको कोऑर्डिनेट बताना है तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या दिख रहा है, थ्री कामा सेवन।
तो अब हमारा सोल्यूशन क्या हो जाएगा, देखिए x के जगह पे थ्री और y के जगह पे सेवन, तो x के जगह पे क्या हो जाएगा थ्री और y के जगह पे क्या हो जाएगा सेवन। तो यही x is equal to three और y is equal to seven दोनों पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन का सलूशन हो जाएगा। अब हम लोगों को जानना है how to know pair of linear equation have exactly one unique solution और इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन और नो सॉल्यूशन। यानी कि कहने का मतलब यह है कि अब पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन दिया रहेगा, दो लीनियर इक्वेशन दिया रहेगा और उन दोनों लीनियर इक्वेशन को देखकर हमको बताना होगा कि उसका जो सलूशन है वह यूनिक सलूशन होगा कि इनफाइनाइट मेनी सलूशन होगा कि नो सलूशन होगा। यूनिक सलूशन मतलब कि उन दोनों का केवल एक ही मतलब वैल्यू निकलेगा, और इनफाइनाइट मेनी सलूशन मतलब नंबर ऑफ सलूशन निकलेंगे, और नो सलूशन मतलब उन दोनों पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन का कोई भी सलूशन नहीं होगा। अब मान लीजिए हम यहाँ पे एक पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन लिखे हैं a one x plus b one y plus c one is equal to zero, एक इक्वेशन यह हो गया। दूसरा लिखे हैं a two x plus b two y plus c two is equal to zero, दूसरा यह हो गया। अब मान लीजिए यदि अब हम क्या करेंगे यहाँ से, यदि a one upon a two not equal to b one upon b two, तो इस केस में क्या होगा, इन दोनों पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन का जो सलूशन होगा वह यूनिक सलूशन होगा। कैसा होगा, यूनिक सलूशन होगा। और यह जो दोनों लाइनें हैं एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी। ये जो दोनों लाइन का इक्वेशन लिखा रहेगा यदि इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है तो ये दोनों लाइनें एक दूसरे को क्या करेंगी, इंटरसेक्ट करेंगी। और यदि यह कंडीशन सेटिस्फाई होता है a one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two, यदि इस कंडीशन को सेटिस्फाई होता है तो यह जो दोनों पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन है इसका जो सलूशन होगा इनफाइनाइट मेनी सलूशन होगा, और जो लाइन होंगी वह क्वांसिडेंट कर जाएंगी। मतलब एक कॉन्सिडेंट का मतलब एक दूसरे पर ही लाइन ड्रॉ हो जाएंगी। अब यदि मान लीजिए यह तीसरे, तीसरा कंडीशन है कि यदि a one upon a two is equal to b one upon c two b two not equal to c one upon c two, तो यह जो दोनों पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन है इनका नो सॉल्यूशन होगा, कोई भी सॉल्यूशन नहीं होगा, और जो लाइन होंगी एक दूसरे के पैरेलल होंगी। तो आगे क्वेश्चन में कहेगा क्या, दे देगा दो पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन दे देगा और कहेगा कि उन दोनों इक्वेशन को देख करके बताइए कि उनका जो सलूशन होगा वह यूनिक सलूशन होगा कि इनफाइनाइट मेनी सलूशन होगा कि नो सलूशन होगा। तो चलिए हम एक एग्जांपल देखते हैं इस पर।
एक एग्जाम्पल है कि check the following pair of linear equation are intersect at a point are parallel are coincident. यानी कि हमको चेक करना है कि जो पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन ये दोनों दिया गया है या एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे एक पॉइंट पे या पैरेलल होंगे या कॉन्सिडेंट होंगे। तो हम इसके सोल्यूशन में क्या करेंगे, the given pair of linear equation is, क्या दिया गया है, five x minus four y plus eight is equal to zero, दूसरा seven x plus six y minus nine is equal to zero. अब हम लोग क्या करेंगे, comparing the above equation with a x, a x plus b y plus c is equal to zero, क्योंकि हम जानते हैं कि लीनियर इक्वेशन का जो जनरल फॉर्म होता है वह a x plus b y plus c is equal to zero होता है। तो इससे जब कंपेयर करेंगे इस वाले इक्वेशन को तो a one is equal to five मिलेगा, b one is equal to minus four मिलेगा और c one is equal to eight मिलेगा। इसी तरीके से जब इस इक्वेशन को इस, इस इक्वेशन से कंपेयर करेंगे तो a two is equal to क्या मिलेगा, सेवन, और b two is equal to यहाँ से सिक्स और c two is equal to यहाँ से माइनस नाइन। अब यदि अब हम निकाल लेते हैं कि a one upon a two, अब निकाल ले रहे हैं कि a one upon a two का वैल्यू क्या होगा, तो ए वन के जगह पे फाइव और ए टू के जगह पे सेवन, तो a one upon a two के जगह पे फाइव अपान सेवन। इसी तरीके से b one upon b two निकालेंगे तो बी वन के जगह पे माइनस फोर और बी टू के जगह पे सिक्स, और इसको सॉल्व किए हैं तो माइनस टू बाई थ्री आ गया है। अब इसी तरीके से हम c one upon c two निकाल ले रहे हैं तो सी वन के जगह पे एट और सी टू के जगह पे माइनस नाइन। तो अब हम इन तीनों से क्या देख रहे हैं कि a one upon a two not equal to b one upon b two, यानी कि a one upon a two b one upon b two के इक्वल नहीं है, इसीलिए ये जो दोनों लाइंस होंगी, ये दोनों लाइंस होंगी क्या करेंगी, एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी। और मान लीजिए पूछा गया होता कि इनका सलूशन क्या होगा, तो जब, जब दोनों लाइनें एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं या इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता है तो कैसा सलूशन होता है, तो उस केस में यूनिक सलूशन होता है। तो यूनिक सलूशन हम बताते कि यूनिक सलूशन होता है। Thank you class. आगे और वीडियो को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। यदि वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें।